आज भी बहुत सारी कंपनी वो बेकार सा लैगी सा लगा के दे देती है, लेकिन ये चीज़ अच्छी है भाई मारुति मतलब ऐसी बहुत कम कार्स होती है जिन पे मॉडिफिकेशन अच्छी लगती है, उनमें से स्कॉर्पियो का नाम टॉप पर है और उसके बाद हमारे एरिया में तो भाई ये स्विफ्ट ही है। भाई ये तो मैं फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ, ये क्या कर दिया मारुति वालों। अगर आप सीएनजी पर कार को चलाओगे ना तो परफॉर्मेंस ड्रॉप होती है। स्वागत है एक बार फिर से हमारे चैनल पर, मैं हूं करण बालियान और भाई आज हमारे पास गाड़ी है Maruti Suzuki Swift ZXi। ये टॉप एंड से सिर्फ एक नीचे वाला वेरिएंट है, इसके ऊपर सिर्फ एक ZXi plus बचता है जिसमें आपको ये प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स और डायमंड कट अलॉयज वगैरह कुछ ऐसे फीचर्स मिल जाते हैं। लेकिन मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट वेरिएंट जो खरीदने के लिए है वे दो है स्विफ्ट के, एक तो VXI और एक ZXi। अगर आप बेस वेरिएंट लेते हो तो वहाँ पे तो आपको कुछ मिलता ही नहीं है। तो भाई मेरे हिसाब से अगर आप लोग स्विफ्ट देख रहे हो तो सबसे पहली बात तो यही है कि या तो VXI देखना या फिर ZXi देखना। और अब हम करते हैं अपनी मेन बात। भाई आज की वीडियो में हम इस गाड़ी का रिव्यू करने वाले हैं, साथ में कुछ छोटे छोटे प्रोज एंड कॉन्स के बारे में भी बात करें, क्योंकि भाई ये गाड़ी है हमारे पास CNG वाला वेरिएंट, कंपनी फिटेड CNG, तो उसके बारे में भाई बहुत इंपॉर्टेंट बात आपको बतानी है, जरूर देख लेना अगर आप स्विफ्ट देख रहे हो वो भी CNG में। तो ये वीडियो भाई आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, बिल्कुल भी स्किप मत करना। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले एज ऑलवेज आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो भाई, हमें थोड़ा सा मोटिवेशन मिल जाता है। And let's start with the video. तो भाई सबसे पहले मैं आपको एक बार इसका वॉक राउंड दे देता हूँ एक्सटीरियर का, यहाँ पे आपको क्या क्या मिल रहा है। सबसे पहले भाई अगर हम फ्रंट की बात करें तो इसकी सुंदर सी ग्रिल है भाई, सामने से ना कहीं कहीं मिनी कूपर जैसी लगती तो है, इसको कुछ लोग बोलते भी है मिनी कूपर। खैर चलो हम पॉइंट पे आते हैं। यहाँ पे आपको ग्रिल मिल रही है, बीच में क्रोम की स्ट्रिप है, यहाँ पे सुजुकी का लोगो है। साइड में भाई आपको सारे हेडलैम्प्स टोटली हेलोजन में मिलते हैं, कोई भी एलईडी का यूज़ नहीं है, ना कोई डीआरएल है। हालांकि ये टॉप वेरिएंट है, टॉप से सिर्फ एक नीचे वाला ZXi, लेकिन फिर भी ना एलईडी है ना डीआरएल है। खैर चलो जो भी है, नीचे फॉग लैम्प भी मिल रहा है आपको, ये भी हेलोजन में ही है। और अगर हम गाड़ी की साइड प्रोफाइल की तरफ आते हैं तो सबसे पहले चीज़ तो यहाँ पे आपको अलॉय व्हील्स मिलने स्टार्ट हो जाती है इस वाले वेरिएंट से। इससे नीचे आता है भाई VXI, वहाँ पे आपको अलॉयज नहीं मिलते हैं, यहाँ पे आपको अलॉय मिल रहे हैं। और अगर अलॉय के साइज़ की बात करें तो भाई one eighty five by sixty five by R fifteen fifteen inches के अलॉय है, डायमंड कट नहीं है लेकिन अच्छे लगते हैं फिर भी। अगर आप टॉप एंड लेते हो ZXi plus, वहाँ पे आपको डायमंड कट मिल जाएंगे। बाकी ORVM भाई इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल, फोल्डेबल सब कुछ है। इंडिकेटर भी आपको ORVM पे ही मिल रहा है। दूसरी चीज़ गाड़ी में आपको रिक्वेस्ट सेंसर भी मिलता है, मतलब कि गाड़ी में कीलेस एंट्री भी दी गई है। अब मैं आपको एक बार गाड़ी की की भी दिखा देता हूँ। तो ये है भाई गाड़ी की चाबी, वही नॉर्मल सी मारुति की चाबी, ज़्यादा कुछ खास नहीं है और मैं ज़्यादा बुरी भी नहीं कहूँगा, ठीक ठाक ही है। और अब हम आते हैं रियर साइड की तरफ, तो यहाँ पे जो टेल लैंप है वो आपको एलईडी में मिलते हैं, प्रॉपर एलईडी नहीं है इसमें, कुछ पार्ट्स तो भाई एलईडी का है और कुछ चीज़ें यहाँ पे हेलोजन में भी मिल रही है। बाकी आपको रियर विंडशील्ड पे डिफॉगर मिल रही है, वॉशर मिल रहा है, वाइपर मिल रहा है, हाई माउंट स्टॉप लैंप है। बाकी बूट को ओपन करने के लिए यहाँ पे एक रिक्वेस्ट सेंसर भी है और ये कैमरा भी आफ्टर मार्केट ही लगवाना पड़ रहा है भाई, ZXi variant में भी कंपनी कैमरा नहीं दे रही है। और एक और चीज़, ये जो भाई एंटीना है ना, ये भाई शार्क फिन होना चाहिए था, क्योंकि यार जेड एक्स आई वेरिएंट है, अच्छे खासे पैसे लेकर भी ये कॉस्ट कटिंग कर लेते हैं मारुति वाले अच्छी खासी। और अब हम चलते हैं कार के इंटीरियर की तरफ। जल्दी जल्दी एक बार हम इसके इंटीरियर को कवर करके फिर हम बात करेंगे इसके कुछ प्रोज और कॉन्स के बारे में। तो भाई सबसे पहले कुछ ऐसा है कार के ड्राइवर साइड का डोर ट्रिम, चारों पावर विंडो के कंट्रोल से ड्राइवर साइड की ऑटो अप डाउन के साथ मिल रही है। बाकी ओ आर वी एम के कंट्रोल से लॉक अनलॉक करने के लिए नीचे भाई एक बोतल होल्डर है और भी थोड़ी सी स्पेस है। स्पीकर की प्लेसमेंट यहाँ पे दी गई है, टूटर की प्लेसमेंट यहाँ पे दी गई है। और ड्राइवर साइड की सीट की बात करें तो यहाँ पे आपको हाइट एडजस्टमेंट मिल रही है और सीट का कंफर्ट भी भाई ठीक ठाक है। मैं काफ़ी देर से इसको ड्राइव करके लाया हूँ, कंफर्ट में मेरे को कोई इशू नहीं लगता है मारुति की कार्स में, कुछ पर्टिकुलर कार्स को छोड़कर उनका मैं नाम नहीं लूँगा, लेकिन ये स्विफ्ट, बलेनो वगैरह इनमें कंफर्ट हमको अच्छा खासा मिल जाता है। और अब मैं आपको दिखाता हूँ इस कार की सबसे इंप्रेसिव चीज़, वो है इसका ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। डिजिटल तो नहीं है लेकिन एनालॉग होने के बाद भी इस सेगमेंट का ये सबसे सुंदर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है। मतलब इतना स्पोर्टी, इतना अच्छे से बना रखा है इन्होंने ये भाई, सबसे ज़्यादा इंप्रेसिव चीज़ है मेरे हिसाब से इस गाड़ी की। इस चीज़ की वजह से मैं इस गाड़ी का फ़ैन हूँ भाई बचपन से। जिस दिन से ये गाड़ी आई है ना, करीब 2018 में आई थी शायद ये भाई, जब मैंने देखा था ना ये अलग ही चीज़ लगी थी मेरे को, बिल्कुल एक मिनी कूपर वाला फील। यहाँ पे तो भाई प्रॉपर मेंटेन किया है मारुति ने। और बाकी बीच में एक छोटी सी एमआईडी भी, यहाँ पे आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है। फ्यूल गेज है, सीएनजी के लिए भी है, टेम्परेचर बता रहा है, टाइम बता रहा है, बाकी रेंज वगैरह, किलोमीटर ट्रिप्स वगैरह ये सब तो मिलता ही है। भाई कुछ ऐसा है गाड़ी का डैशबोर्ड का लेआउट, मतलब ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। नीचे अगर हम गाड़ी के इंफोटेनमेंट सिस्टम की बात करें तो ये अच्छा खासा रेस्पॉन्सिव है, इसका टच रिस्पॉन्स काफ़ी बढ़िया है। ये देखो मैं जैसे इसको टच करता हूँ ना, ये तुरंत रिस्पॉन्स देता है, कोई लैग वगैरह मेरे को यहाँ पे ऐसा लग नहीं रहा है। आज भी बहुत सारी कंपनी वो बेकार सा लैग ही सा लगा के दे देती है, लेकिन ये चीज़ अच्छी है भाई मारुति की। नीचे हम देखते हैं तो यहाँ पे आपको मिलता है फुल्ली ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल, और इसके कंट्रोल्स भी काफ़ी अच्छे हैं। मतलब स्विच की जो टच सी है ना, क्लिक सी साउंड सी है, वो प्रीमियम है। अच्छा खासा कॉन्फिडेंस मिल रहा है कि हाँ ये लंबे टाइम तक टिक सकते हैं इसके स्विचेस। नीचे अगर हम देखते हैं ट्वेल्व वोल्ट का आउटपुट सॉकेट है, एक ऑक्स के लिए पोर्ट, एक यूएसबी के लिए पोर्ट, यहाँ पे दो कप होल्डर्स हैं। ऐसा है भाई इसका फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन ऑटोमेटिक के भी साथ आती है, शायद C V T I M T कुछ ऐसा मिलता है इसमें। बाकी सेंटर कंसोल देख लो, सेंटर कंसोल के बारे में आपको एक और बात बतानी है, वीडियो में बने रहना। हैंड ब्रेक कुछ ऐसा है, क्रोम की टिप मिल रही है। बाकी दूसरी साइड देखते हो यहाँ पावर विंडो का कंट्रोल है, नीचे बोतल होल्डर है, स्पीकर की प्लेसमेंट, टूटर की प्लेसमेंट। और ग्लव बॉक्स की बात करें तो नॉर्मल से साइज का एक ग्लव बॉक्स है, कुछ भी खास नहीं है ग्लव बॉक्स में, ना इल्यूमिनेटेड है ना कोल्ड है, बिल्कुल नॉर्मल सा है। अब आते हैं भाई कार में रियर साइड की तरफ। ये देखो यार मैं यहाँ पे ढूंढ रहा हूँ डोर हैंडल, इसमें ऊपर मिलता है। अब आपको अगर मैं कंफर्ट दिखाऊँ ना तो भाई अगली सीट एडजस्ट है मेरी हाइट के हिसाब से, और मेरी हाइट है सिक्स फीट, मतलब थोड़ा ज़्यादा एडजस्टमेंट कर रखा है। मैं थोड़ी आगे करके भी इसको चला सकता हूँ, मैं कुछ ज़्यादा ही पीछे करके चलाता हूँ। लेकिन उसके बाद आप स्पेस देखो, लेग रूम तो है ही नहीं भाई। सिक्स फीट का बंदा अगर ड्राइविंग सीट पर बैठा हो तो पीछे वाले भी अगर सिक्स फीट का ही होगा ना तो उसके लिए यहाँ पे कोई लेग रूम नहीं है। बाकी हेडरूम की बात करें तो हेडरूम ठीक ठाक मिल रहा है, हेडरूम में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन लेग रूम में तो यार एडजस्ट नहीं हो पाएगा। और एक और चीज़ भाई, कार में हम बहुत बड़ा है इसमें, मतलब देखो ना पूरे एक हाथ इतना बड़ा हम्प है, इतना बड़ा हम्प है यार इसमें।
ये उम्मीद तो मेरे को बिल्कुल नहीं थी मारुति से। बाकी कोई रियर एसी वेंट्स वगैरह कुछ नहीं मिल रहे हैं। पीछे की साइड में हमको दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं, कोई आर्मरेस्ट भी नहीं है। भाई कॉस्ट कटिंग तो करती है मारुति, ये बात तो माननी पड़ेगी। बाकी पीछे के डोर पे भाई बोतल होल्डर भी है, स्पीकर के लिए प्लेसमेंट है, पावर विंडो कंट्रोल है, लेकिन टूटर कोई नहीं मिलता है यहाँ पे। आप लोग देख लो। और यहाँ पे जो ये मटीरियल है ना, ये ऐसा लगा है जैसे सॉफ्ट टच हो, लेकिन भाई ये हार्ड प्लास्टिक ही है प्रॉपर, कहीं पे भी कोई सॉफ्ट टच का यूज़ नहीं किया है पूरी गाड़ी में। नीचे स्पीकर है लेकिन कोई टूटर वगैरह नहीं है। अब भाई कार का रिव्यू तो कंप्लीट हो गया है, अब हम बात करते हैं इसके कुछ पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट्स के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे पॉजिटिव पॉइंट्स की, तो उनमें से एक पॉजिटिव पॉइंट है भाई इसके पेट्रोल इंजन की परफॉर्मेंस। अगर आप सीएनजी वेरिएंट नहीं लेते हो, सिर्फ पेट्रोल वाला लेते हो, तो वहाँ पे इतनी बढ़िया परफॉर्मेंस आपको मिलेगी ना। शायद ये इकलौती गाड़ी है जो 1.2 लीटर इंजन के साथ इतनी बढ़िया परफॉर्मेंस दे रही है। नहीं नहीं, एक अमेज और है जो मेरे को पसंद आती है भाई परफॉर्मेंस के लिए इस सेगमेंट में। उसके बाद सिर्फ यही एक गाड़ी मेरे को अच्छी लगती है, मतलब ये इंजन अच्छा लगता है क्योंकि इंजन बहुत सारी कार्स में आता है, बलेनो में भी है, इसमें भी है। दूसरे पॉजिटिव की बात करूँ जो मुझे फील हुआ है, ये चीज़ आपको अभी इतना ज़्यादा मैटर नहीं करेगी, लेकिन जब आप गाड़ी चलाओगे तब ये चीज़ ज़्यादा बढ़िया लगती है। इसमें जो इंटीरियर है ना, मतलब फुली ब्लैकड आउट सा मिलता है, सिर्फ छत है अलग कलर की, लेकिन नीचे का जो सारा पोर्शन है वो ब्लैक ब्लैक सा है। तो इसमें बैठ के ना एक अलग ही कूल सी वाइब आती है। मतलब जो हम बीच कलर का इंटीरियर लेते हैं ना, तो जब उस बीच कलर पे धूप पड़ती है तो उसका रिफ्लेक्शन इतना गंदा सा होता है, वो आंखों में चुभता है। लेकिन ये ब्लैक कलर का इंटीरियर हो ना, तो एक अलग ही कूल सी वाइब आती है, मतलब मज़ा तो आता है ब्लैक कलर के इंटीरियर के साथ। ये चीज़ें मेरे को फील हुई है। अब मैं आपको इसका एक और one of the biggest positive point बताता हूँ, वो है इसके लुक्स। भाई हमारे एरिया में ना स्कॉर्पियो के बाद सबसे ज़्यादा ये स्विफ्ट ही खरीदी जाती है। अगर किसी के पास ज़्यादा पैसे है तो वो स्कॉर्पियो लेगा, और थोड़े कम है तो फिर भाई वन एंड ओनली ऑप्शन है स्विफ्ट, क्योंकि इसके साथ ना मॉडिफिकेशन के हमारे पास काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं। इसके ऊपर हर तरह की मॉडिफिकेशन जचती है। अगर हम इसमें चौड़े चौड़े अलॉयज डलवाते हैं तो वो भी इस पर काफ़ी बढ़िया लगते हैं। मतलब ऐसी बहुत कम कार्स होती है जिन पर मॉडिफिकेशन अच्छी लगती है, उनमें से स्कॉर्पियो का नाम टॉप पर है। और उसके बाद हमारे एरिया में तो भाई ये स्विफ्ट ही है जिसमें बड़े बड़े म्यूजिक सिस्टम लगवा के घूमते हैं लोग, बड़े बड़े अलॉयज डलवा देते हैं। तो भाई लुक्स के मामले में ये गाड़ी कभी मार नहीं खाने वाली है। तो भाई पॉजिटिव्स तो बहुत सारे हो गए, अब हम बात करते हैं इसके नेगेटिव्स के बारे में, जो कि आप लोगों के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है इस वीडियो का, तो बिल्कुल भी स्किप मत करना। अब सबसे पहला नेगेटिव पॉइंट जो कि हर किसी को पता है, वो है इसकी बिल्ड क्वालिटी। मतलब इस पर कहीं पे भी मारो बिल्कुल ऐसा फील होता ही नहीं है कि अंदर कुछ है भी, एकदम खोखा गाड़ी है भाई ये। भाई ये इस गाड़ी का सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट है, क्योंकि ये रिलेटेड है सेफ्टी से, और सेफ्टी हर किसी के लिए फर्स्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए जब वो कोई कार खरीदता है। तो भाई मारुति वालों इसकी सेफ्टी पर थोड़ा सा तो ध्यान दे लो, कम से कम 4 स्टार तक तो भाई ले ही आओ इसको। अब कुछ और चीज़ें मैं आपको दिखाता हूँ जो कि मेरे हिसाब से इस गाड़ी के नेगेटिव पॉइंट है। अब ये जिस प्राइस पॉइंट पर मिलती है उस पर क्या ये कस्टमर एक आर्मरेस्ट भी डिजर्व नहीं करता है? मतलब गाड़ी में आर्मरेस्ट नहीं है यार, आज के ज़माने में बिना आर्मरेस्ट का ये सेंटर कंसोल कितना अजीब सा लगता है। मतलब हर एक गाड़ी ही देने लगी आजकल तो यार आर्मरेस्ट, तो आर्मरेस्ट दो। दूसरी चीज़ ये भी भाई मैनुअल डिमिंग के साथ है, चलो इसे छोड़ो, इसके साथ हम एडजस्ट कर लेंगे। लेकिन यहाँ पर भी कुछ अच्छा सा करके नहीं दिया है, कोई सनग्लास होल्डर वगैरह कुछ दे देते। एक और चीज़, अब जो ये वैनिटी मिरर इसमें लगा के दिया गया है ना, मतलब इतने अजीब से तरीके से चिपका देते हैं इसको भाई, ये बहुत गंदा लगता है। इससे अच्छा तो ना ही दो, मतलब जब वो प्रॉपर सा कवर लग के आता है तो वो अच्छा लगता है। मैं लाइट की डिमांड नहीं कर रहा हूँ, लेकिन वो फ्लैप सा जो खुलता है इसका वो ज़रूर होना चाहिए। उसके बगैर यार ये सोना सोना अजीब सा लगता है। ये एक चीज़ है, बाकी इधर तो कुछ मिल ही नहीं रहा है, सिर्फ एक टिकट होल्डर। और अब मैं आपको इस गाड़ी का एक और बहुत बड़ा नेगेटिव पॉइंट बताता हूँ, जो कि सिर्फ सीएनजी वालों के लिए है। तो सबसे पहली चीज़ तो इसकी जो है सीएनजी फिल करने की जगह है ना, मतलब ये भी थोड़ी अजीब सी लगती है। खैर चलो इसे छोड़ो, हम मेन पॉइंट पर आते हैं। जैसे ही आप इसका टेल गेट ओपन करोगे इसमें सामान रखने के लिए, तो भाई आप सामान रखोगे कहाँ? एक तो सीएनजी का सिलेंडर आने के बाद इसमें जगह ऑलमोस्ट ख़त्म हो गई थी। उसके बाद ये स्पेयर व्हील भी भाई इस तरीके से दिए इन्होंने। भाई ये तो मैं फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ, ये क्या कर दिया मारुति वालों। जो यहाँ पे ये थोड़ी बहुत जगह बची हुई थी ना, उसको इस स्पेयर व्हील से इन्होंने ख़त्म कर दिया है। तो भाई बूट तो आप भूल ही जाओ, मतलब लीटर में तो गिनो ही मत इसको, तो ये मिलीलीटर में गिन लो, दस मिलीलीटर या बारह मिलीलीटर है ही नहीं। मतलब कुछ आप बैग वगैरह, ये थोड़ी ही जगह है यहाँ पे, कुछ स्कूल बैग वगैरह रख सकते हो तो रख लेना, बाकी उसके अलावा और कुछ जगह नहीं है सिवाय इस पार्सल ट्रे के। अब यहाँ पे हम कुछ ज़्यादा हैवी लोड रख नहीं सकते हैं, तो अगर किसी को सामान ले जाना हो ना तो भाई स्विफ्ट सीएनजी में कभी मत ले लेना। सीएनजी के लिए सबसे बढ़िया है भाई टाटा की कार्स, उन्होंने अलग ही इंजीनियरिंग दिखा दी है अपनी कार्स में, बूट स्पेस भी दे रहे हैं और सीएनजी भी दे रहे हैं। तो इस चीज़ें भाई टाटा ने बहुत इंप्रेस किया है। लेकिन ये चीज़ भाई बाकी ये कंपनी को सुधारनी पड़ेगी, और मारुति को तो सबसे ज़्यादा, क्योंकि इन्होंने स्पेयर व्हील भी यहीं पर लगा के दे दिया है। और बात सिर्फ इतनी ही नहीं है भाई, अगर आप सीएनजी पर कार को चलाओगे ना तो परफॉर्मेंस ड्रॉप होती है, हंड्रेड परसेंट ड्रॉप होती है। हालांकि बहुत ज़्यादा नहीं होती, लेकिन फ़र्क आपको साफ पता लग जाएगा, क्योंकि सीएनजी पर ना मतलब गाड़ी थोड़ी सी दब सी जाती है। अगर आप कभी पेट्रोल स्विफ्ट चलाओगे और उसके बाद आप सीएनजी वाली चलाओगे तब आपको ये वाला डिफरेंस फील होगा, क्योंकि भाई पेट्रोल पर तो ये गाड़ी रॉकेट बन के उड़ जाती है, लेकिन सीएनजी में भाई ये दबती है। तो परफॉर्मेंस से रिलेटेड भी इसमें एक दिक्कत है सीएनजी वाले वेरिएंट में। तो भाई यही थी हमारी आज की वीडियो मिनी मिनी कूपर के लिए, मतलब मिनी मिनी कूपर, अब आप लोग समझ जाना। तो भाई वीडियो कैसी लगी वो आप कमेंट बॉक्स में बता देना। अगर कोई डाउट बच जाता है तो प्लीज़ भाई कमेंट सेक्शन आप लोगों के लिए खुला हुआ है, जाओ कमेंट करो, पूछ लो, मैं हर किसी के कमेंट का रिप्लाई कर देता हूँ। बाकी भाई अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।